प्रश्नावली 14.2 के पार्ट वन वीडियो में हमने प्रश्न संख्या एक से लेकर प्रश्न संख्या चार के प्रश्नों को हल किया था। आज इसी प्रश्न प्रश्नावली के पार्ट टू वीडियो में हम प्रश्न संख्या पाँच और उससे आगे के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। प्रश्न संख्या पाँच है, किसी त्रिभुज के तीन कोण क्रमशः एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में है तो उस त्रिभुज के प्रत्येक कोण ज्ञात कीजिए। तो सरल समीकरण वाले प्रश्नावली में जिस तरह से पाठ में जिस तरह से हमने देखा था वहाँ भी इस तरह के प्रश्न थे। तो आइए इसे हल करते हैं। मान लिया कि पहला कोण बराबर x, एक अनुपात था इसलिए इसे वन एक्स की जगह हम x लिख रहे हैं। तो दूसरा कोण ये हो जाएगा टू एक्स और तीसरा कोण ये हो जाएगा थ्री एक्स। चूँकि तीनों कोणों का योग त्रिभुज के, चूँकि हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग बराबर 180 डिग्री होता है, इसलिए आ, हमारे पास तीन कोण कौन है, x, 2x और 3x। तो इसे हम जोड़ देते हैं, ये माप है कोण की, x plus two x plus three x equal to एक सौ अस्सी डिग्री। या आप इसे जोड़ते हैं तो ये हो जाएगा one x, two x, three x, तो एक दो तीन तीन छह एक्स बराबर एक सौ अस्सी डिग्री। दोनों ओर समीकरण के दोनों ओर हम छह से भाग दे देते हैं, तो ये छह एक्स बटा छह और ये एक सौ अस्सी डिग्री बटा छह।
आ, तो ये हमारा x बराबर आ गया 30 डिग्री। आ, इसलिए पहला कोण ये हो गया हमारा x था तो ये 30 डिग्री। दूसरा कोण ये 2x था यानी 2 इंटू थर्टी डिग्री, तो ये हो गया 60 डिग्री। तीसरा कोण आ, ये 3x था तो 3 into thirty equal to ninety degree. तो इस तरह से तीनों कोण आ गए। प्रश्न संख्या 6, एक त्रिभुज के बाह्य कोण 135 डिग्री है, उसके अंतः अभिमुख कोणों का अनुपात एक अनुपात दो है, उसके अंतः कोणों को बताइए। आइए इसे हल करते हैं। मान लिया कि पहला अंतः अभिमुख कोण बराबर x, इसलिए दूसरा अंतः अभिमुख कोण ये 2x। चूंकि हम लोग जानते हैं कि अंतः अभिमुख कोणों का योग बराबर बाह्य कोण होता है, चूंकि अंतः अभिमुख कोणों का योग बराबर बाह्य कोण, आ, ये त्रिभुज के मामले में आ, ऐसा होता है। आ, ये एक त्रिभुज है और यह एक बाह्य कोण है, तो ये जो बाह्य कोण होता होगा ये इस अंतः कोण और इस अंतः कोण के योग के बराबर होगा। एक और त्रिभुज की तस्वीर लेते हैं। आ, ये एक त्रिभुज है और ये बाह्य कोण हो गया, तो ये इस अंतः कोण और इस अंतः कोण के योग के बराबर होता है। इसलिए हमारा अभिमुख अंतः कोण जो हमने माना है वो है x और 2x, तो दोनों को जोड़ देंगे तो हमारा आना चाहिए बाह्य कोण दिया हुआ है 135 डिग्री या 3x equal to एक सौ पैंतीस डिग्री। अब दोनों ओर हम 3 से भाग दे दे रहे हैं तो 3x by three equal to एक सौ पैंतीस डिग्री बाई थ्री, तो हमारा x का मान आ जा रहा है 45 डिग्री। आ, इसलिए जो पहला अंतः अभिमुख कोण होगा, पहला अभिमुख अंतः कोण, तो ये हो गया हमारा 45 डिग्री, और जो दूसरा अंतः अभिमुख कोण होगा वो 2x है, तो दो गुना 45 डिग्री यानी 90 डिग्री। प्रश्न संख्या सात, किसी त्रिभुज एबीसी में यदि कोण ए बराबर बहत्तर डिग्री, कोण बी बराबर तिहत्तर डिग्री, तो कोण सी ज्ञात कीजिए। मान लिया कि कोण सी की माप है x degree. चूँकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग तीनों कोणों का योग बराबर 180 डिग्री होता है। आ, यहाँ हमें आ, दो कोण दिए हुए हैं, बहत्तर डिग्री और तिहत्तर डिग्री। तो ये बहत्तर डिग्री जोड़ तिहत्तर डिग्री जोड़, और ये हमारा जो कोण सी है इसे हमें माना है x या x degree जो कहें, तो इन तीनों का योग हो जाएगा 180 डिग्री। तो इन दोनों कोनों कोनों को जोड़ते हैं, तीन दो पाँच सात सात चौदह, एक सौ पैंतालीस degree plus x equal to एक सौ अस्सी डिग्री। अब इस समीकरण के दोनों ओर हम 145 घटा दे रहे हैं, तो 145 डिग्री प्लस एक्स माइनस 145 डिग्री बराबर 180 डिग्री माइनस 145 डिग्री। तो ये प्लस 145 डिग्री और माइनस 145 डिग्री कैंसिल हो गया, तो x का मान हमारा आ गया, आ, घटा देते हैं, आ, ये 10 से 5 हो गया, 5 हो गया, ये बच गया 7, तो 7 से 4 हो गया 3 और 1 से 1 शून्य हो जाएगा। तो ये x का मान हो गया 35 डिग्री। इसलिए कोण C का हमारा माप आ गया 35 डिग्री।
प्रश्न संख्या आठ, यदि किसी समकोण त्रिभुज के न्यून कोण चार अनुपात दो के अनुपात में हो तो सभी न्यून कोणों को ज्ञात कीजिए। मान लेते हैं ये हमारा एक समकोण त्रिभुज है, तो ये वाला कोण हमारा 90 डिग्री है, तो आ, ये कोण और ये कोण, ये न्यून कोण है, तो इन दो न्यून कोणों का योग कितना होगा? जब ये 90 डिग्री है तो 180 से हम 90 डिग्री घटाएँगे तो इन दोनों कोणों का योग होना चाहिए 90 डिग्री, है ना। इस ये कोण और ये कोण, इसका योग होगा 90 डिग्री। तो हमें सभी न्यून कोण कोणों को ज्ञात करना है। मान लिया कि पहला न्यून कोण, दो न्यून कोण है, तो पहला न्यून कोण बराबर 4x और दूसरा न्यून कोण ये हो गया 2x। अतः दोनों न्यून कोण का हम योग देख रहे हैं 90 डिग्री होना चाहिए। अतः 4x plus two x, ये दोनों न्यून कोण हम जोड़ रहे हैं तो ये आना चाहिए 90 डिग्री, या 6x बराबर 90 डिग्री। अब दोनों ओर हम 6 से भाग दे दे रहे हैं, छह एक्स बाई छह और 90 डिग्री बाई छह, तो हमारा x बराबर हो गया 15 डिग्री। इसलिए पहला न्यून कोण बराबर 4x यानी 4 इंटू ये 15, तो ये हो जाएगा हमारा 60 डिग्री। और दूसरा न्यून कोण ये हो जाएगा 2x यानी 2 इंटू फिफ्टीन, ये हो जाएगा 30 डिग्री। प्रश्न संख्या 9, यदि त्रिभुज में एक कोण 100 डिग्री का है, अन्य दो कोण बराबर हों तो शेष दो कोणों की माप ज्ञात कीजिए। आइए इसे हल करते हैं। मान लिया कि शेष दो कोणों में से प्रत्येक कोण की माप बराबर x। इसलिए दो कोण है, यानी x plus x। एक कोण तो यहाँ दिया हुआ है तीन कोणों में से, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, जिसमें से एक कोण हमारा दिया हुआ है 100 डिग्री। तो इन दोनों को कोणों का योग क्या होगा, 180 डिग्री माइनस 100 डिग्री, या 2x बराबर 80 डिग्री। अब इस समीकरण के दोनों ओर हम दो से भाग दे दे रहे हैं, तो 2x by two और ये 80 डिग्री बाई टू, तो यह हमारा x बराबर आ गया 40 डिग्री। इसलिए दोनों बराबर कोणों में से प्रत्येक कोण बराबर 40 डिग्री, या यूँ कहे कि दोनों कोण, दोनों कोण बराबर, एक कोण 40 डिग्री, दूसरा कोण भी 40 डिग्री, जैसा भी आपको उचित लगे आप लिख सकते हैं।